या देवी सर्वभूतेषु शांति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। माँ भगवती की कृपा सदा आप और आपके परिवारजनों पर बनी रहे। आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ माघ मास में पड़ने वाली गुप्त नवरात्रि के बारे में। हमारे हिंदू धर्म में कुल चार नवरात्रि मनाई जाती हैं, जिनमें से दो प्रत्यक्ष और दो गुप्त होती हैं। आमतौर पर प्रत्यक्ष नवरात्रि को प्रकट नवरात्रि भी कहा जाता है। प्रकट नवरात्रि चैत्र और अश्विन महीने में पड़ती है, जबकि गुप्त नवरात्रि आषाढ़ और माघ के महीने में पड़ती है। प्रकट नवरात्रि में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है और गुप्त नवरात्रि में दस महाविद्याओं की पूजा की जाती है। मान्यताओं के अनुसार गुप्त नवरात्रि भी प्रकट नवरात्रि की तरह ही सिद्धि देने वाली होती है, जबकि प्रकट नवरात्रि से कहीं ज़्यादा प्रबल होती है गुप्त नवरात्रि, क्योंकि गुप्त नवरात्रि में जितना गुप्त रहकर पूजा की जाती है और अपनी मनोकामनाओं को, अपनी पूजा पाठ को, यहाँ तक कि अपने घर में स्थापित कलश को भी जितना गुप्त रखा जाता है, उतना ही माता रानी के आशीर्वाद से मनोकामना जल्द पूर्ण हो जाती है। साल 2022 में माघ मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली गुप्त नवरात्रि प्रारंभ हो रही है दो फरवरी दिन बुधवार से, जिसकी समाप्ति होगी 10 फरवरी गुरुवार के दिन। कलश स्थापना हमेशा प्रतिपदा तिथि में ही करनी चाहिए। प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो रही है एक फरवरी मंगलवार की सुबह ग्यारह बजकर सोलह मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी दो फरवरी बुधवार की सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट पर। इसलिए कलश स्थापना का जो शुभ मुहूर्त रहने वाला है वो दो फरवरी बुधवार को सुबह सात बजकर दस मिनट से लेकर आठ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। क्या गुप्त नवरात्रि में सभी लोगों को कलश की स्थापना करनी चाहिए जो भी व्रत रखते हैं? तो देखिए, मैं आपको बता दूं कि कलश स्थापना करने का जो नियम है वो गुप्त नवरात्रि में अनिवार्य नहीं है, जबकि प्रकट नवरात्रि में बिना कलश की स्थापना के नवरात्रि की पूजा ही नहीं की जाती है। इसलिए यदि आप गुप्त नवरात्रि में कलश की स्थापना नहीं करना चाहते हैं तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि कलश की स्थापना जो तंत्र मंत्र सिद्धि करने वाले लोग होते हैं वो विशेष रूप से करते हैं। कलश स्थापना करने के बाद आपको पूरे नौ दिन तक विधि विधान से सुबह और शाम पूजा करनी होती है, दुर्गा सप्तशती चालीसा का पाठ करना होता है। बहुत सारे ऐसे नियम हैं जिनका पालन आपको करना होता है। गुप्त नवरात्रि की देखिए पूजा बहुत कठिन होती है। सबसे पहली बात तो इसके जो नियम हैं वो बहुत कठिन होते हैं। आपको पूरी तरह से गुप्त रहकर पूजा भी करनी होती है, अपने व्रतों को दूसरों से छुपाना होता है।
यहाँ तक कि आपके घर में यदि कलश आपने स्थापित किया है तो यदि आपके घर में बाहर से कोई भी व्यक्ति आता है, चाहे वो आपके आस पड़ोस का हो, आपके घर कोई मेहमान हो, तो उसकी नज़र भी कलश पर नहीं पड़नी चाहिए। अक्सर लोग एक ही कमरे में रहते हैं, उसी कमरे में पूजा भी करते हैं और जो भी बाहर से आने वाले लोग हैं वो भी उसी कमरे में आते हैं, तो इसलिए उन लोगों के लिए ये बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अगर आप कलश स्थापना ना करें तो भी कोई बात नहीं, बस विधि विधान से सुबह और शाम पूजा कर सकते हैं। आप चाहें तो व्रत भी रख सकते हैं। पहले बात कर लेते हैं नियमों के बारे में। तो देखिए, गुप्त नवरात्रि में जो दस महाविद्याओं की पूजा करते हैं, वैसे तो तंत्र मंत्र सिद्धि के लिए ही पूजा की जाती है, लेकिन आप केवल माता का ध्यान करने, जो भी दस महाविद्या हैं अपने अपने हर दिन के अनुसार उनका ध्यान करें, मंत्र का जाप कर सकते हैं। लेकिन आप नवरात्रि के जो नौ स्वरूप होते हैं माँ भगवती के, उनकी भी पूजा गुप्त नवरात्रि के दिनों में कर सकते हैं। गुप्त नवरात्रि के नियमों का पालन करने वाले या पूजा पाठ या फिर व्रत रखने वाले भक्तों को चाहिए कि पहले दिन ही आप व्रत का, पूजा पाठ का संकल्प अवश्य लें और फिर जितना हो सके अपनी पूजा को, अपने व्रतों को दूसरों से छुपा कर रखें। अगर आपके व्रतों का पता किसी को भी बाहर व्यक्ति को पता चल जाता है तो फिर वो नवरात्रि गुप्त नहीं रह जाती। यहाँ तक कि गुप्त नवरात्रि में तो इतना भी करा जाता है कि जब अंतिम दिन होता है विसर्जन का, उस दिन कलश विसर्जन भी बिल्कुल गुप्त तरीके से करना चाहिए। अपने घर के आसपास ही किसी पेड़ के नीचे जो विसर्जन सामग्री है, जो पवित्र वृक्ष हमारे धर्म में बताए गए हैं, उनके नीचे विसर्जित कर देनी चाहिए। कलश का जल भी अपने आसपास ही क्यारी गमलों में डाल देना चाहिए। और जो गुप्त नवरात्रि होती है उसमें प्रकट रूप से नौ कन्याओं का पूजन अंतिम दिन नहीं करना चाहिए। ऐसा इसलिए यदि आप अपने घर पर बुलाकर कन्याओं का पूजन करते हैं फिर तो सभी को पता चल जाएगा कि आपने गुप्त नवरात्रि के व्रत रखे हैं। इसलिए गुप्त नवरात्रि के अंतिम दिन आपको जितनी भी पूजन सामग्री है, चाहे वो कलश है, मूर्ति है या चौकी है, फूल माला जो भी आपने प्रयोग की हुई है, उसका विसर्जन आप बिल्कुल साधारण तरीके से पवित्र जगह पर ही करें, लेकिन अपने घर पर कन्याओं को ना बुलाएं। जबकि बाहर जाकर आप अलग-अलग जगह जाकर जो भी छोटी कन्याएं होती हैं उन्हें आप चुपके से या फिर प्रकट रूप से भी अलग-अलग होकर नौ कन्याओं की गिनती आपकी पूरी हो जाए, नौ या सात जितनी भी आप करते हैं, उनको आप गुप्त रूप से उनकी कोई भी खिलौने की, खेलने की चीज़ें आप दे सकते हैं, उनके काम में आने वाली चीज़ें उन्हें दे सकते हैं, या फल या मिठाई भी आप उन्हें दे सकते हैं। और नहीं तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप नौ कन्याओं के लिए जो दक्षिणा या जो भी आप दान में सामग्री देना चाहते हैं वो आप अपने आसपास जो भी मंदिर हो वहाँ जो पंडित जी होते हैं उन्हें आप देकर आ जाएं या आप गुप्त दान कर दें। अब बात कर लेते हैं कुछ और विशेष नियमों की। तो देखिए, जैसे कि नवरात्रि के नौ दिन तक आप नियमों का पालन करते हैं कि पूरे नौ दिन तक शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए और इन दिनों में यानी कि नौ दिन तक नाखून बाल या शेविंग वगैरह नहीं करनी चाहिए, लहसुन प्याज का या मांसाहार का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
अब देखिए, बात ये आती है कि परिवार में अगर किसी एक सदस्य ने गुप्त नवरात्रि का व्रत रखा है तो केवल उसी को वैसे तो इन सभी नियमों का पालन करना चाहिए। हो सके तो आप अपने घर परिवार के लोगों से भी नवरात्रि के व्रत छुपा सकते हैं, अगर छुपा सकें तो। अगर घर परिवार में किसी भी एक सदस्य ने गुप्त नवरात्रि के व्रत रखे हैं या पूजा करने का भी संकल्प लिया है तो उस घर में बाहर से किसी भी प्रकार का मांसाहार नहीं आना चाहिए। हो सके तो परिवार के सभी सदस्यों को लहसुन प्याज का त्याग करना चाहिए और अगर ना कर पाएँ बाकी सदस्य तो कोई बात नहीं, लेकिन जो व्रत पूजा पाठ करने वाला जो भी व्यक्ति है परिवार का, उसको इन सब चीज़ों का त्याग करना चाहिए। पूरे नौ दिन तक उस बिस्तर का भी त्याग करना चाहिए जिस पर आप हर दिन सोते हैं। ज़मीन पर बिस्तर बिछाकर जो कि साफ सुथरा धुला हुआ होना चाहिए, उस पर सोना चाहिए। और नवरात्रि के पूरे नौ दिन अपने घर में कोई कलह क्लेश नहीं होना चाहिए। आपके घर के दरवाजे पर कोई भी मेहमान आए, कोई भी निर्धन, कोई भी ज़रूरतमंद आए, यहाँ तक कि कोई कन्या भी अगर आती है तो उसे भी खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए और ना ही उनका अपमान करना चाहिए। नवरात्रि के दिनों में चाहे वो प्रकट हो या गुप्त हो, घर की किसी भी महिला या कन्या का अपमान बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जिस घर में ऐसा होता है उस घर की बरकत चली जाती है, उस घर से सदा ही माँ दुर्गा नाराज़ रहती हैं। इस बात का भी परिवार के सभी सदस्यों को ध्यान रखना चाहिए। गुप्त नवरात्रि के व्रत रखने वाले भक्तों को एक बात का और ध्यान रखना चाहिए कि अपने घर के अलावा बाहर कहीं भी कोई भी चीज़ खानी पीनी नहीं चाहिए। ना तो बाहर से आई हुई कोई वस्तु अगर आपके घर में है तो उसे खुद भी नहीं खानी चाहिए, चाहे वो फल ही क्यों ना हो। केवल आपको अपने घर की ही चीज़ें खानी है। और दूसरी बात कि आप जो भी प्रसाद हर दिन या भोग लगाते हैं उसे आप परिवार के सदस्यों के अलावा बाहर कहीं भी ना बांटें। यहाँ तक कि अंतिम दिन भी आप केवल नौ कन्याओं को छोड़कर, जो कि आप अलग-अलग देंगे, उनके अलावा आसपास में कोई भी, जैसे अक्सर लोग करते हैं कि हलवा पूड़ी बना दी तो प्रसाद के रूप में जो है पड़ोस में बांट दिया, तो ऐसा भी आपको नहीं करना है। गुप्त नवरात्रि में कलश की स्थापना बिल्कुल वैसे ही करनी चाहिए जैसे कि आप बाकी प्रकट नवरात्रि में करते हैं। कलश की स्थापना करने के लिए एक चौकी पर आप साफ लाल कपड़ा बिछाएं, उस पर चावल से स्वास्तिक बना दें या फिर चावल का ऐसे ही ढेर रख दें। उसके ऊपर मिट्टी का एक कलश लेकर जिसमें आपको जल भरना है, जल के साथ ही उसके अंदर एक सिक्का, हल्दी की गांठ या सुपारी, दूर्वा जो भी आप डालते हैं उसे आप कलश के अंदर रखिए। उसके बाद आम के या अशोक के पाँच या सात पत्ते रखिए और फिर नवग्रहों और माँ दुर्गा का ध्यान करते हुए एक पानी वाले नारियल पर लाल चुनरी रखकर कलश के ऊपर उसको स्थापित कीजिए। इस प्रकार से आपकी कलश की स्थापना हो गई। अब एक चौकी पर आपको माता की मूर्ति या तस्वीर की स्थापना भी करनी है। अगर हो सके तो आप अलग से स्थापना कर लें, नहीं तो आप जिस चौकी पर या जहां पर भी अपने घर के मंदिर में पूजा करते हैं उसी तरह से पूजा भी कर सकते हैं। बस आपको हर दिन माता का ध्यान करना है। जो भी दस महाविद्याएं हैं जिनके बारे में अगली वीडियो में मैंने आपको बता दिया है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है कि किस दिन किस महाविद्या की पूजा की जाती है और किस मनोकामना की पूर्ति के लिए की जाती है, कौन से मंत्रों का जाप किया जाता है, इसकी भी एक अलग से वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया, आप चाहें तो देख सकते हैं। इस प्रकार माँ दुर्गा की स्थापना करने के साथ ही आपके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि अगर आप पूरी गुप्त नवरात्रि में माँ को भोग लगाना चाहते हैं तो लौंग और बताशा माँ को सबसे ज़्यादा प्रिय होता है। अगर आपके पास अलग-अलग तरह के भोग नहीं हैं तो आप हर दिन नियम से लौंग और बताशे का भोग भी माँ को अर्पित कर सकते हैं। आपकी जो भी विशेष मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए यदि संभव हो तो गुप्त नवरात्रि के पूरे नौ दिनों में आप हर दिन रात के समय या मध्यरात्रि में अगर हो सके तो पूजा करें या किसी भी विशेष मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। कहते हैं गुप्त नवरात्रि में मध्यरात्रि में की गई पूजा आप दस बजे के बाद भी पूजा कर सकते हैं। जब घर के सभी सदस्य सो जाएं तो आप मन ही मन किसी मंत्र का जाप कर सकते हैं और माँ से अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना भी कर सकते हैं। गुप्त नवरात्रि के व्रत विशेष रूप से ऐसे लोग करते हैं जिनके जीवन में बहुत सारी परेशानियां हों। वैसे तो कोई भी व्रत रख सकता है, कई बार मनचाहा जीवन साथी के लिए भी गुप्त नवरात्रि के व्रत रखते हैं, संतान सुख की प्राप्ति के लिए भी गुप्त नवरात्रि के व्रत रखे जाते हैं। अगर किसी का पारिवारिक जीवन सुखद नहीं है, रोजगार की परेशानी है, मनचाही नौकरी नहीं मिल रही हो या सरकारी नौकरी की इच्छा हो तो उसके लिए भी गुप्त नवरात्रि के व्रत रखे जाते हैं। या आप ऐसा भी कह सकते हैं, आपकी यदि कोई विशेष मनोकामना है तो आप उसके लिए भी मन्नत मांगकर गुप्त नवरात्रि के व्रत रख सकते हैं और फिर उसका उद्यापन भी कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं गुप्त नवरात्रि में किन दस महाविद्याओं की पूजा की जाती है। तो देखिए, सबसे पहले माँ काली, फिर माँ तारा, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माँ छिन्नमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माँ बगलामुखी, माँ मातंगी और माँ कमला की पूजा इन नौ दिनों में की जाती है। आप गुप्त नवरात्रि के दिनों में हर दिन नियम के अनुसार और दिन के अनुसार इन दस महाविद्याओं का ध्यान करें और पूजा करें। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि इन दस महाविद्याओं में से एक महाविद्या ऐसी है जिनकी स्थापना गलती से भी गृहस्थ लोगों को अपने घर पर नहीं करनी चाहिए। आप केवल उनका मन ही मन ध्यान कर सकते हैं और उसके बाद पूजा में जो भी प्रयोग की हुई सामग्री है उसका विसर्जन भी अगले दिन ही तुरंत कर दिया जाता है। घर में उस दिन की पूजा का सामान भी नहीं रखा जाता। केवल कलश को या फिर जो मूर्ति की स्थापना आपने की है उसे छोड़कर जो भी पूजा में जैसे कि फल हैं, लौंग बताशा है या फूल हैं, उनका केवल उनका ही विसर्जन आपको अगले दिन करना होता है। वो महाविद्या कौन सी है इसके बारे में तो आपको मेरे चैनल पर आने वाली वीडियोस में ही पता चलेगा।
अगर आप गुप्त नवरात्रि के दिनों में दुर्गा सप्तशती के पाठ सुनना चाहते हैं तो आज ही आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपको दुर्गा सप्तशती के जो भी पाठ हैं नियम अनुसार उनकी वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड करती रहूँगी। और आप सभी से अनुरोध है कि आप सभी नियम से इन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा और हो सके तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में समय भी बता दीजिएगा कि आप किस समय गुप्त नवरात्रि की पूजा विधि की वीडियोस देखना चाहते हैं। आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और गुप्त नवरात्रि के साथ साथ यदि आप माघ मास महात्म्य के सभी अध्याय भी सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा।